हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो दोस्तों आज मैं क्लास नाइन्थ की मैथ से चैप्टर टू पॉलिनोमियल से एक्सरसाइज 2.4 का क्वेश्चन नंबर थ्री लेकर के आया हूँ। इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। चलिए video को शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, find the value of k if x minus one is a factor of px in each of the following cases. देखो हर एक केस में आपको k की वैल्यू फाइंड करनी है और सभी का फैक्टर आपको दिया गया है x minus one, ठीक है। फर्स्ट है हमारे पास px is equal to x square plus x plus k। Second है हमारे पास px is equal to two x square plus k x plus square root two. Third है हमारे पास px is equal to k x square minus square root two x plus one. Fourth है हमारे पास px is equal to k x square minus three x plus k। तो ये चार क्वेश्चन हमारे पास दिए गए हैं, इन चारों को हमें सॉल्व करना है और बताना है कि k की वैल्यू क्या होगी। तो उसमें सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मैं इसे मिटा देता हूं। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सॉल्यूशन देखो यहाँ पर क्या होता है ना कि ये जो x minus one होता है ये gx होता है, मतलब एक फैक्टर होता है, लेकिन आप इसके is equal to zero write कर सकते हैं, ठीक है। क्या रख सकते हैं, जीरो, तो इज इक्वल टू जीरो। वन उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, x is equal to one. कितना हो जाएगा, x is equal to one. यानी कि देखो जो x के साथ होता है जब इज इक्वल टू के उधर जाता है तो उसका साइन बदल जाता है। जैसे कि अगर x माइनस वन है तो x is equal to plus one हो जाएगा, अगर x प्लस वन है तो x is equal to minus one हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए हम डायरेक्ट ये बोलते हैं कि x is equal to इतना हम पुट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे we put x is equal to one in px we have, ठीक है। तो फिर पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो जहां जहां पर x है वहां वहां पर आपको वन पुट करना है। P under bracket one is equal to one whole square plus one plus k, ठीक। P जो होता है ना px वो जीरो के इक्वल होता है, तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ठीक। वन का square one plus one plus k, ठीक है। वन प्लस वन कितना हो जाएगा, वन प्लस वन टू हो जाएगा, टू प्लस के, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। अब इस टू को इधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो ये प्लस है इज इक्वल टू के उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो k is equal to minus two. तो ये हमारा आंसर आ गया k is equal to minus two, ठीक है। तो आप इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो अब हम सॉल्यूशन करेंगे सेकंड क्वेश्चन का, ठीक है। देखो वापस से इसका भी फैक्टर हमें यही दिया गया है x minus one is equal to के उधर भेजेंगे तो कितना हो जाएगा x is equal to one. तो जहां जहां x है वहां कितना पुट करेंगे वन, ठीक है। तो चलो फिर solution, put x is equal to one in px we have, तो जब x is equal to one put करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो p1 is equal to two into one का whole square plus k into one plus square root two, ये तो जीरो होगा, टू इंटू वन का whole square one plus k into one, देखो k इंटू वन कितना हो जाएगा, k ही हो जाएगा, ठीक है, प्लस स्क्वायर रूट टू, और ये टू वन जा टू हो जाएगा, टू वन जा कितना हो जाएगा, टू वन जा टू हो जाएगा। तो फाइनली देखो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिलेगा k plus two plus square root two, ठीक है, और इधर जीरो, तो k की वैल्यू कितनी आ जाएगी, k की वैल्यू आ जाएगी minus two minus square root two. तो वैसे तो चाहो तो आप इसे यहाँ पर छोड़ सकते हो, पर थोड़ा सा आगे सॉल्व करेंगे, ठीक है। K is equal to, देखो माइनस साइन यहाँ भी है, माइनस साइन यहाँ भी है, तो माइनस साइन को कॉमन कर लेंगे, तो ये हो जाएगा minus under bracket two plus square root two. तो ये हमारा फाइनली आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो अब हम थर्ड क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर भी हमें x is equal to one he put करना है क्योंकि x minus वन इसका भी फैक्टर है। Solution, put x is equal to one in px we have, तो जब हम x is equal to one put करेंगे तो हमें क्या मिलेगा देखते हैं हम, ठीक है। जहां जहां पर x है वहां वहां पर वन पुट कर दीजिए। So p under bracket one is equal to k into one whole square minus square root two into one plus one, ठीक है। ये तो पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, वन का होल स्क्वायर वन आएगा, k इंटू वन के आ जाएगा, minus square root two into one square root two आ जाएगा और प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करना होगा, देखो ये पूरा टर्म इधर भेजना होगा क्योंकि ये सॉल्व नहीं हो सकते, ये इरेशनल नंबर है और ये रेशनल नंबर है, तो ये सॉल्व नहीं हो सकते, ठीक है। तो सबको इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा k is equal to, देखो माइनस है इधर जाके प्लस हो जाएगा, प्लस स्क्वायर रूट टू, ये प्लस है इधर आके माइनस हो जाएगा और प्लस हम लिखते नहीं है आगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा k is equal to square root two minus one, तो यही हमारा इसका क्या हो जाएगा answer, k is equal to square root two minus one. तो आप चाहे तो इसे राइट डाउन कर लें या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें।
तो अब हम बात करेंगे इसके last question question number four के बारे में, ठीक है। सॉल्यूशन, यहाँ भी हमसे वही बोला गया कि फैक्टर x माइनस वन है, तो जब फैक्टर x माइनस वन है तो x की वैल्यू कितनी होगी, वन होगी। तो यहाँ भी हम पुट कर देंगे, put x is equal to one in p x, p x मतलब ये we have, we have p under bracket one is equal to k into one whole square minus three into one plus k, okay. ये पूरा जीरो हो जाएगा, वन होल स्क्वायर वन होगा और k इंटू वन कितना हो जाएगा k, ठीक, minus three into one three plus k, okay. अब आप देख सकते हैं यहाँ पर k प्लस k कितना हो जाएगा two k, okay, minus three is equal to zero. अब ये माइनस थ्री इधर आएगा तो क्या हो जाएगा प्लस थ्री, यानी कि two k is equal to कितना हो जाएगा थ्री, और ये टू इंटू में है उधर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो k इज इक्वल टू कितना आ जाएगा three by two, k is equal to कितना आ जाएगा थ्री बाई टू। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आप चाहें तो इसे राइट डाउन कर लें या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।